वृंदावन के श्री राधावल्लभ मंदिर में होली की उमंग देखने लायक होती है। रंगभरनी एकादशी के साथ ठाकुर जी अपनी चांदी की पिचकारी और भक्तों को कई अलग अलग रूप में दर्शन देकर होली खेलते हैं। मंदिर सेवायत सूरज गोस्वामी ने बताया कि होली का आयोजन Radha Vallabh मंदिर में बड़े ही भव्य रूप से किया जाता है और रंगभरनी एकादशी से जो रंग मंदिर में उड़ता है, जिस प्रकार का उमंग मंदिर में रहती है, वैसा नज़ारा पूरे वृंदावन में कहीं नहीं होता। साथ ही ठाकुर श्री राधा वल्लभ लाल भी अनेक रूप में अपने भक्तों को दर्शन देते हैं, जिसके लिए भी लाखों लोग मंदिर में भगवान के दर्शन करने आते हैं। होली के मौके पर मंदिर में कई प्रकार के आयोजन किए जाते हैं। होली के इस पावन मौके पर एक दिन ऐसा भी आता है कि जब राधा वल्लभ लाल के स्वरूप में एक तरफ राधा तो एक तरफ कृष्ण स्वरूप के दर्शन होते हैं। इस दिव्य दर्शन में एक तरफ मंदिर विग्रह पीताम्बरी वस्त्र धारण कर कृष्ण का स्वरूप धारण करते हैं तो दूसरी तरफ नीलांबर वस्त्र धारण कर राधा जी के स्वरूप धारण करते हैं, जिसे युगल स्वरूप के दर्शन कहा जाता है। और भगवान इसी स्वरूप में भक्तों के साथ भव्य रूप से रंगों की होली अपनी चांदी की पिचकारी के साथ खेलते हैं।
जय राधा वल्लभ लाल की श्री हरिवंश। आज जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि वृंदावन में होली की धूमधाम मची हुई है, ऐसे ही आज हमारे Radha Vallabh मंदिर में आज के दिन विशेष दर्शन होते हैं होली के। ये हैं ठाकुर जी के युगल स्वरूप के दर्शन, जिसमें जैसे हमारे यहाँ कहते हैं कि रूप बेल प्यारी बनी प्रीतम प्रेम तमाल, दो मन मिल एक ही भय श्री राधा वल्लभ लाल। यहाँ पर कहते हैं कि जहाँ राधा और कृष्ण दोनों एक में हो गए, राधा मैं कृष्ण, कृष्ण मैं राधा, दोनों एक ही हैं, वही दर्शन यहाँ श्री राधा वल्लभ लाल के युगल स्वरूप के दर्शन हैं। आज आप आज आप दर्शन करेंगे तो देखेंगे कि एक तरफ श्री राधा जी का का श्रृंगार है और दूसरी तरफ लाल जी का। एक तरफ नीलांबर धारण किया हुआ है तो दूसरी तरफ पीताम्बर। जब मुकुट से धारण, पाग से दर्शन करना शुरू करेंगे तो आप देखेंगे कि एक तरफ ठाकुर जी ने चंद्रिका जी धारण की हुई है और दूसरी तरफ मुकुट धारण किया हुआ है। इसका क्या तात्पर्य है? ये कि यहाँ जो युगल स्वरूप के दर्शन है, अभी तक जैसे जो भक्त आते थे, अभी जिनको इतनी समझ नहीं है कि भाई कि राधा वल्लभ लाल के दर्शन कैसे हैं, वो दर्शन आज यहाँ श्री राधा वल्लभ लाल ने सभी भक्तों के लिए सुलभ कर दिए हैं। आज होली में ये विशेष युगल स्वरूप के दर्शन होते हैं जो राधा वल्लभ लाल अपने भक्तों को देते हैं, जिसमें उन्हें प्रिया जी का स्वरूप और लाल जी का स्वरूप आज के दिन जो सामान्य दर्शनार्थी हैं उन्हें समझ में आते हैं कि अच्छा कि ये वाली तरफ जो है हमारे राधा वल्लभ लाल की ये प्रिया जी की है और ये दूसरी साइड जो है ये लाल जी की है। तो आज होली में ये विशेष श्रृंगार करके विशेष दर्शन देते हैं। और ठाकुर जी की आपने दर्शन किए होंगे तो ठाकुर जी के समक्ष एक छोटी छोटी पिचकारियां होती हैं जो कि केसर और इत्र से युक्त होती हैं। वो केसर इत्र युक्त पिचकारियां एक प्रिया जी की और एक लाल जी की, आप जब दर्शन करेंगे तो युगल में ही पिचकारियां हैं। और प्रिया लाल अपनी सखियों के साथ समस्त ब्रजवासी, समस्त हित परकर, समस्त वृंदावनवासी, जितने भी हमारे दर्शनार्थी जो भक्त आ रहे हैं देश विदेश सभी जगह से, उन सभी पर खूब रस वर्षा कर रहे हैं और उनके अपनी कृपा में रंग में सराबोर कर रहे हैं।